असलाम लेकुम Commerce Guts चैनल में फुशाम दिये As you all know, this channel provides you infotainment, entertainment and video lectures on different subjects तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे exams की policy के अवाले से जो के recently government ने जारी की है और students के इस हवाले से बहुत ज़्यादा questions comment section में आ रहे थे के sir exam की policy के हवाले से जरा हम हमें guidance दे दें तो इस वीडियो के अंदर हम तमाव students के तमाव questions के answer देंगे और exam की policy के बारे में discussion करेंगे तो चले चलते हैं exam की policy को discuss करते हैं तो जो सबसे पहली जो policy government ने अनाउंस की है वो 9th और 11th class के students के हवाले से हैं government ने ये का है कि वो student जो जन्होंने 9th और 11th class का exam देना था उनको promote कर दिया गया है next classes के अंदर मतलब 9th class के जो students थे वो दस्वी में चले गए और 11th के students को बारे में प्रमोट कर दिया गया है इनके exams नहीं होंगे दूसरा point जो उन्होंने बताया है उन्होंने ये काया कि वो students जिन्होंने दस्वी जमात के इमतिहानात दे दिये थे, क्योंकि दस्वी के exams हो गए थे तो उसके हबाले से बात की उन्होंने कि वो students जिन्होंने दस्वी के इमतिहानात दे दिये थे उनके marks जो है वो उनको दिए जाएंगे उनके जो papers हैं वो check होंगे चेक होने के बाद उनके result कमाइन होंगे और उसके बाद उनको result अनाउस किया जाएगा ठीक है और उनकी marking अब होगी थर्ड पॉइंट में उन्हेंने बताया कि marking of answer scripts of class 10 10 वी class की जो marking है वो 15 जून से start होगी और रिजर्ड जो है 90 days के अंदर स्टूडंट्स को दे दिया जाएगा Fourth policy जो उन्होंने दी है वो उन्होंने दी है बारवी जमाद के स्टूडंट्स के लिए क्योंकि बारवी जमाद के इमतिहानात नहीं हो रहे उन्होंने ये बताया कि वो students जो जो जन्होंने बारवी जमाद के इमतिहानात देने थे और वो ग्यारवी जमाद के अंदर मुकमल पास थे तो उनको जो बारवी जमाद के अंदर marks है वो ग्यारवी जमाद जितने दिये जाएंगे plus उसके अंदर 3% उनको additional marks दिये जाएंगे इस हवाले से मैंने marks कैसे calculate करने है मैंने एक वीडियो बनाई हुई है आप उपर देख सकते हैं उसका icon show हो रहा है आप उसको click करें आपको पता चल जाएगा marks कैसे calculate करने है आपने बारवी जमात के ठीक है प्लस उनको 3% extra marks भी दिये जाएंगे पांचे पॉइंट के अंदर क्या policy है कि वो students जो के 11 जमात के अंदर पास थे लेकिन 12 जमात के इंटिहानात के अंदर मुकमल फेल होगे तो उनके लिए government ने ये policy बनाई है कि उनको 12 जमात के अंदर पास कर दिया जाएगा और marks उनको 11 जमात में जितने उनके marks थे उतने ही दिये जाएंगे च्छटे point के अंदर government ने ये कहा है कि वो students जो के 11 जमात के अंदर पास हो गए थे और उन्होंने अम्तियान 11 जमात का 2018 के अंदर दिया था और 2019 के अंदर जो बारवी का अम्तियान था उसमें वो मुख्तलिफ subjects में fail हो गए थे और वो अब compare case के साथ मतलब compare exams दे रहे थे तो उनको भी pass कर दिया जाएगा जितने उनके part 1 के number थे उतने ही उनको part 2 में देकर उनको pass कर दिया जाएगा यह policy 2018 और 2019 के students के लिए है कि वो students जिन्होंने 2018 के अंदर part 1 क्लियर किया था सात्वे point के अंदर क्या promotion policy है कि वो students जो के part 2 जिनका clear है लेकिन उन्होंने part 1 fail किया हुआ है और वो supply के exam दे रहे हैं मुख्तलिफ subjects में वो fail है तो उनके साथ क्या criteria government है announce किया है कि उनको भी pass कर दिया जाएगा लेकिन marks उनको उनके part 2 के theory में जितने marks हैं उतने ही उनको part 1 की supply के अंदर दे कर pass कर दिया जाएगा अगर तो वो sciences के students हैं तो उनके जो practical के marks हैं वो उनको उतने ही दिये जाएंगे जितने उनके supply के exam में आए थे वो ही marks उनको दे दिये जाएंगे अठवे point के अंदर government ने ये promotion policy announce किया कि वो students जो के improvement के अम्तिहानात देना चाह रहे थे और वो part 2 की improvement पूरी सारे subjects improve करना चाह रहे थे as a whole तो उनको जो marks हैं part 2 के अंदर वो part 1 में जितनी theory के marks होंगे उतने उनको दे कर part 2 की improvement में pass कर दिया जाएगा ठीक है जी नवे point के अंदर उन्होंने ये policy बताईए कि वो students जिन्होंने मुख्तलिफ subjects की improvement देनी थी वो subjects part 1 के भी हो सकते हैं वो part 2 के भी हो सकते हैं example के तोर पर एक student है उसने बारवी जमात की chemistry की improvement देनी थी और ग्यारवी जमात की physics की improvement देनी थी अब क्योंके वो मकमल पास है लेकिन वो improve करना चाह रहा है अपने आपको तो इस case में क्या होगा उन्होंने ये कहा है कि अगर आप बारवी की improvement में जो आपके marks हैं वो जितने आपके ग्यारवी में उसी subjects के अंदर जितने marks आए होंगे वो ही आपको दे दिये जाएंगे ठीक है में जैसे chemistry के part 2 के exam देने थे improvement के तो जितने part 1 में chemistry में marks आये ओंगे theory के अंदर उतने ही part 2 के इंदर आपको दे दिये जाएंगे इसी तरहOur relationships part 1 की improvement देनी थी तो जितने part 2 में physics के marks आये होंगे उतने ही marks आपको वो students जिन्होंने HSEC Part 1 की प्रोव्मेंट देनी है मतलब 11 की उन्होंने इंप्रोव्मेंट देनी है 12 के अंदर जितने उनके marks होंगे उतने ही उनको 11 में marks देकर पास कर दिया जाएगा लेकिन ये marks theory के होंगे practicals के वह होंगे जो पुराने थे 11 points में उन्होंने ये बताया कि वो students जो के अपेर हो रहे थे अपने last chance के अंदर उनको भी average marks देकर तमाम subject के अंदर पास कर दिया जाएगा मतलब वो students जो जिनका last chance था वो भी पास कर दिये जाएगे और उनको average marks देकर पास कर दिया जाएगा 12th point के अंदर जो के part 1 में कुछ subjects के अंदर fail थे और वो part 2 के exams देना चाह रहे थे मतलब ये हुआ के part 2 के भी exam उन्होंने देने थे और part 1 के कुछ supply के exams भी उन्होंने देने थे तो इस case में उनके साथ क्या होगा तो सबसे पहले government ने ये कहा है कि उनको पास किया जाएगा उनकी part 1 की supplies के अंदर तो अगर उसकी supply है तो उनके अंदर उनको pass कर दिया जाएगा marks उनको average दिया जाएगे अब जो इनके total marks बनेंगे उतने ही उनको part 2 के अंदर marks देकर pass कर दिया जाएगा मतलब part 1 के जो marks बनेंगे उनको double कर दिया जाएगा और वो marks उसके total marks बन जाएंगे part 2 के अंदर तो ये 12 points के अंदर government ने ये policy announce की है 13 points के अंदर government ने policy announce की है कि वो students जो मुख्तलिफ subjects part 1 के और part 2 दोनों के मुख्तलिफ subjects के अंदर fail थे और वो supply के अंदर repair होना चाहरे थे तो उनके साथ क्या criteria होगा कि उन्होंने ये कहा है कि वो students जो part 1 और part 2 दोनों में कुछ subjects में fail है तो जो उनके passing subjects हैं उनकी average दी जाएगी जो average marks बनेंगे वो marks उनके उन fail subjects में उनको दे कर pass कर दिया जाएगा means कि वो students जो part 1 और part 2 दोनों में मुख्तलिफ subjects में fail थे वो भी pass हो जाएगे लेकिन उनके marks उनको उनके passing subjects की average के बराबर दे जाएगे 14th point के अंदर practical के अवाले से जो question था उसको उनने clear किया है कि practical के जो marks है practical पहली तो बादे वो कह रहे हैं practical exam conduct नहीं होंगे और marks जो हैं तमाम students को वो metric के हो या वो first year second year को हो सब को 50% marks दिये जाएंगे अभी लेकिन जो बाकी 50% marks हैं वो उनकी theory की percentage के इसाब से उनको दिये जाएंगे 15th point जो के बहुत important है आपने इसको जुरूर समझना है कि वो students जो के इस promotion policy को avail नहीं करना चाहरे वो यह कहते हैं कि ने जी हम तो part 1 में अगर fail भी हैं लेकिन part 2 में हम बहुत ज़दा नमर ले सकते थे government नहीं अनूंस किया जो pass करने की policy और 3% extra लेने की policy हम उसको नहीं मानते तो उनके बारे में government नहीं कहा है कि if any candidate does not accept the offered promotion award the analogy of previous marks he or she may opt to appear in next schedule examination in 2021 कि उनको ये का गया है कि आप 2021 के अंदर जो exam होंगे उनके अंदर आप appear हो जाएं कोई मसला नहीं है तो होगा ये कि आप अगर 2021 के अंदर appear होना चाहते हैं तो अभी आप 15 जुलाई से पहले पहले अपने board को ये inform करेंगे कि हम जो ये promotion की policy है हम इसको follow नहीं करते हमें ये decision कबूल नहीं है तो वो आपका ये वाला result cancel कर देंगे अब आप next year जो exam होगा 2021 के अंदर उसके अंदर आप appear होंगे फी जो होगी वो आपकी adjust हो जाएगी जो आपने इस साल जमा कराई है वोई फी आपकी next year फी हो जाएगी और आपको again जो है वो फी जमा कराने की जरुएत नहीं पड़ेगी 16 point के अंदर उन्हें ये बताया कि वो students जो 9th के थे और 11 जमात के थे उनको next class के अंदर promote कर दिया गया है 9 जमात के students को 10 जमात के प्रोमोट कर दिया गया है 11 जमात के students को 12 जमात के अंदर promote कर दिया गया है और उनके exam जो हैं वो 2021 के अंदर होंगे और marks वैसे ही दिये जाएंगे जो के promotion policy की guidelines जो हैं वो mention कीगी हैं उनके हवाले से उनको marks दिये जाएंगे 17 पॉइंट के अंदर ये बताया गया है कि वो students जो इस साल paper देना चाहरे थे जैसे कि 9 जमात के paper देने थे या 11 जमात के paper देने थे और वो paper नहीं दे सके तो उनकी जो exam की fees थी वो next year adjust हो जाएगी next year जो उनकी exam की fees है वो adjust हो जाएगी ये इस साल की fee थी उसमें adjust हो जाएगी उनको next year fee जमा कराने की जरुवत नहीं पड़ेगी 18 पॉइंट के अंदर उनने उन students के अवाले से बात की है कि वो students जो special category के अंदर fall करते हैं और उनके exams जो हैं वो अगस्त 2019 के बाद या नमंबर के दरम्यान हो सकते हैं तो वो कौन से students हैं जिनको exam देने पड़ेंगे वो students जो के part 1 और part 2 दोनों combine देना चाह रहे थे तो उनके exams होंगे वो students जो के additional subjects के अंदर appear होना चाह रहे हैं improvement के लिए वो दे सकते हैं और वो students जो के शादत खासा के लिए appear होना चाह रहे थे वो भी exams दे सकते हैं और exam उन्होंने देने हैं अगस्त 2020 के बाद last point के अंदर जो promotion policy बताया गया है कि तमाम boards जो भी certificates जो भी marks जो हैं वो award करेंगे part 1 के हो सकते हैं वो part 2 के भी हो सकते हैं जो भी marks वो award करेंगे उसके उपर वो ये लिखेंगे के ये government के guidelines और जो formula government ने बनाया उसके मताबग निकाले के हैं और ये जो marks हैं ये valid हैं, fair हैं इसमें कोई ambiguity नहीं है और ये government ने अपनी best prediction से marks दी हैं तांके कोई student इस पे objection ना कर सके उमीद है ये आपको तमाम points समझ आ गये होंगे अगर आपको कोई भी मजीद confusion है तो आप मुझे comment box में share कर सकते हैं मैं आपके answers questions के करूंगा अमीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो यार इसको like करो और चैनल को भी subscribe करो Thank you very much love